दोस्तों, बाजार वाले स्प्रिंग रोल मैदे के बने होने के कारण हेल्थ के लिए अच्छे नहीं होते हैं और जल्दी से वो डाइजेस्ट भी नहीं होते हैं। तो ऐसे में आप घर पर ही सिर्फ और सिर्फ गेहूं के आटे से बनाइए टेस्टी क्रिस्पी स्प्रिंग रोल। जी हाँ दोस्तों, यही मैं आपको सिखाने वाली हूँ। बहुत ही आसान बनते हैं, इवन बच्चे भी इनको बना सकते हैं। recipe अच्छी लगे प्लीज़ लाइक और शेयर कीजिएगा।
Namaskar doston, मैं हूं उषा शर्मा और बहुत बहुत स्वागत करती हूं आपके अपने चैनल Cook with Usha पे।
तो सबसे पहले हम स्टफिंग तैयार करेंगे। उसके लिए एक कप पानी का आप गर्म कर लीजिएगा। पानी जब हल्का गर्म हो जाए इसके अंदर डाल दीजिए एक पीस मैगी का। अगर आपके पास मैगी नहीं है आप नूडल्स भी ले सकते हैं, नूडल्स भी नहीं है तो कोई बात नहीं, आगे इसका अल्टरनेट मैं बताऊंगी। लेकिन मैगी से क्या है ना, स्प्रिंग रोल बहुत ज़्यादा टेस्टी भी बनते हैं और फटाफट से तैयार भी हो जाते हैं। तो मैगी कितनी पकानी है समझ लीजिए। मैगी को बहुत ज़्यादा नरम नहीं करना है, बस आप एक दो बार इस तरह से उलट पुलट कर लीजिएगा। और ये देखिए, जब मैं फोर्क लगा रही हूँ ना तो मैगी अलग अलग हो रही है। बस इस स्टेज में फ्लेम को बंद कर दीजिए और मैगी को आप फटाफट से दूसरे बर्तन में या छन्नी में इस तरह से पलट लीजिएगा, जिससे कि पानी में से ये अलग हो जाए। पानी के अंदर रहेगी तो फिर ये नरम हो जाएगी। तो इसे ठंडा होने दीजिए। जितनी देर में हम एक पैन के अंदर एक चम्मच डालेंगे तेल का। तेल जब गर्म हो जाए इसके अंदर आप डाल दीजिए प्याज और शिमला मिर्च, साथ में थोड़ी सी हरी मिर्च भी डाल रही हूँ। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें प्याज और शिमला मिर्च डाल सकते हैं। थोड़ा सा इसमें डालेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट। मैंने एक छोटा चम्मच डाला है दोस्तों। अदरक लहसुन डालने से इसमें बहुत बढ़िया टेस्ट आता है। बहुत ज़्यादा इसको नहीं पकाना है, जस्ट सौते करना है। साथ में डाल देंगे नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग और रेड चिली पाउडर भी डाल देते हैं। बस अब हमारी जो स्टफिंग है इतनी ही पकनी चाहिए, बहुत ज़्यादा नरम नहीं करनी है। अब इसके अंदर डाल दीजिए ठंडी मैगी को। तो बस फटाफट से इसको मिक्स कर लीजिए। साथ में डाल दीजिए मैगी मसाला। मैगी मसाले में नमक भी होता है, इसलिए आप पहले थोड़ा ही नमक डालिएगा। इसको पकाना नहीं है। मिक्स करने के बाद गैस को बंद कर देंगे। और हाँ, अगर आपके पास नूडल्स या मैगी नहीं है तब आप इसमें पत्ता गोभी या गाजर डालकर स्टफिंग तैयार कर सकते हो। स्टफिंग हमारी तैयार है, बस इसे हम ठंडा होने के लिए रख देते हैं। जितनी देर में ठंडी होगी हम बना लेते हैं स्प्रिंग रोल के लिए घोल। तो दोस्तों, घोल बनाने के लिए मैंने एक कप लिया है गेहूं के आटे का। थोड़ा थोड़ा करके इसमें पानी डालिए और इसका घोल तैयार कर लीजिएगा। बहुत ज़्यादा घोल पतला भी नहीं होना चाहिए और बहुत ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं होना चाहिए। अब थोड़ा थोड़ा करके पानी इसलिए डालते हैं क्योंकि इससे फिर लम्स नहीं पड़ते हैं। अब कंसिस्टेंसी देखिए, मुझे थोड़ी सी गाढ़ी लग रही है, इसलिए मैं थोड़ा सा पानी इसमें और डाल लेती हूँ।
गरम तवे के ऊपर थोड़ा सा आप तेल डालकर इसको फैला लीजिए, ऊपर से स्प्रिंकल कीजिएगा पानी। तो देखिए जैसे ही हम पानी स्प्रिंकल करते हैं ना, फटाफट से ये सूख जाता है। ऐसा ही हमारे तवे का टेम्परेचर होना चाहिए। जैसे ही पानी सूख जाए फटाफट से पोर कर लीजिए बैटर को और इस तरह से फैला लीजिए। एकदम पतला फैलाइएगा अगर आपको पतली शीट चाहिए तो। और हाँ, हाई फ्लेम बिल्कुल भी मत कीजिएगा। हाई फ्लेम पर अगर आप पोर करेंगे ना बैटर को, बैटर आपका इकट्ठा हो जाएगा, अच्छे से फैलेगा नहीं। तो मीडियम टू लो फ्लेम पर इसको पकाना है और एक साइड से ही पकाना है। ये देखिए एक मिनट के अंदर अंदर ये तैयार हो जाता है। एक और आपको दिखा देती हूँ। जितनी बार आप बनाएंगे उतनी बार ही आप थोड़ा सा तेल लगाकर पानी स्प्रिंकल कीजिएगा और इसको फैला लीजिएगा। और हाँ, अगर आपका घोल पतला या गाढ़ा होगा तो उससे क्या होगा कि जो शीट्स है ना उसमें क्रैक्स आएंगे, थोड़ा थोड़ी फटने लग जाएगी। तो बैटर का आप पूरा ध्यान रखिएगा कंसिस्टेंसी का। आप चाहें तो इसको एडजस्ट भी कर सकते हैं, थोड़ा पतला हो जाए आटा डालकर घोल लीजिए, गाढ़ा हो जाए पानी डाल लीजिए। तो ये देखिए शीट्स हमारी तैयार है, बहुत ही टेस्टी इस तरह से स्प्रिंग रोल बनते हैं दोस्तों। आप ट्राई ज़रूर कीजिएगा। रेसिपी अच्छी लगे प्लीज़ लाइक कीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करके मुझे सपोर्ट भी कीजिएगा। अब आप चाहें तो एक ही प्लेट के अंदर इनको इस तरह से रख सकते हैं। देखिए कितने सॉफ्ट हैं, बहुत ही बढ़िया बनते हैं। ये ऐसे ही सॉफ्ट रहेंगे, चाहे आप एक दिन पहले दो दिन पहले बनाकर भी रख सकते हो सीड्स को। अगर आपको लगता है आपस में चिपक रहे हैं, पहली बार हो सकता है आपको ऐसा लगे, तो आप इनको अलग अलग करके भी फैला सकते हैं, लेकिन ऐसा होता नहीं है। फिर भी फर्स्ट टाइम बना रहे हैं तो कई बार ऐसे हो भी सकता है। ये देखिए बैटर बच गया है, हमें अलग से इसमें बैटर घोलने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हमें थोड़ा बैटर चाहिए इसको पेस्ट करने के लिए। तो अब शीट्स को हम इस तरह से फैला लेंगे। किसी भी साइड से आप इसको देखिए इस तरह से रख लीजिए, इसमें कोई उल्टी सीधी नहीं होती है। तो जिस साइड से मन चाहे उस साइड से आप इस तरह से फैलाइए, ऊपर से स्टफिंग डालिए और एक साइड से फोल्ड करके साइड्स में इस तरह से इसमें घोल लगा लीजिएगा, जिससे कि ये पेस्ट हो जाएगा अच्छी तरह से। बहुत ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं लगाना है, हल्का हल्का लगा लीजिए, बस ये फेविकोल का ही काम करेगा। तो आपको क्या करना है कि साइड से, ये देखिए इस साइड में मैंने नहीं लगाया है, एक साइड ऐसे ही बंद करनी है, फिर पेस्ट लगाना है और साइडों से फोल्ड करना है और हल्के हाथों से, लेकिन थोड़ा टाइट रोल बनना चाहिए। ये देखिए लूज रह जाए कोई प्रॉब्लम नहीं होती है, लेकिन फिर उतना बढ़िया अच्छा देखने में नहीं लगेगा। अब इस तरह से इसको बंद कर लीजिए। तो देखिए कितना आसान है, बहुत ही बढ़िया सुपर टेस्टी बनते हैं दोस्तों स्प्रिंग रोल। इस तरह से आप जरूर ट्राई कीजिएगा और हाँ प्लीज़ फीडबैक जरूर दीजिए, कमेंट बॉक्स में आप कमेंट जरूर छोड़ा कीजिए कि आपको रेसिपी कैसी लगी। अब एक और मैं आपको बनाकर दिखा देती हूँ।
तो दोस्तों अब आपको बाज़ार में जाने की ज़रूरत नहीं है, आप हेल्दी स्प्रिंग रोल झटपट घर में बना सकते हैं, फटाफट से तैयार हो जाते हैं, बहुत ज़्यादा मेहनत इसमें नहीं लगती है। इवन बच्चे भी इसको आसानी से बना सकते हैं, तो बच्चों को भी साथ में लगाइए। और हाँ, रेसिपी अच्छी लगे प्लीज़ लाइक बटन को दबाना ना भूलिएगा और हो सके तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करके मुझे सपोर्ट भी कीजिएगा। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। और ये देखिए अब इन्हें हम सुपर क्रिस्पी बनाएंगे। तो उसके लिए मैंने यहाँ लिए हैं थोड़े से ब्रेड क्रम्स और कॉर्नफ्लेक्स, जिनका कि मैंने चूरा बना लिया है। और हम क्या करेंगे कि एक साइड को ब्रेड क्रम्स को रख लेंगे, सारे इकट्ठे हम वेस्ट नहीं करेंगे क्योंकि कई बार गीले हाथ लगते हैं ना, फिर ख़राब हो जाते हैं। अब जो बैटर बच गया था उसी के अंदर मैंने थोड़ा सा आटा और पानी डालकर पतला सा घोल तैयार कर लिया है। बहुत ज़्यादा बर्तन देखिए इसमें नहीं लगते हैं, एक बर्तन के अंदर ही आप घोल तैयार कीजिए। तो स्प्रिंग रोल को इस तरह से डिप कीजिए, ऊपर से रैप कर लीजिए। जो भी आप रैप करना चाहें, आप चाहें तो कॉर्नफ्लेक्स से रैप कीजिए, आप चाहें तो ब्रेड क्रम्स से रैप कीजिए, आप चाहें तो ऐसे भी फ्राई कर सकते हो। तो पहले मैं आपको इसे फ्राई कर कर दिखा देती हूँ, उसके बाद हम ब्रेड क्रम्स वाला भी फ्राई करेंगे। दोनों में क्या डिफरेंस है ये आपको आगे चलकर पता चल जाएगा। तो ये देखिए एक मिनट के अंदर अंदर ये फ्राई हो जाता है। मीडियम टू हाई फ्लेम पर मैंने इसको फ्राई किया है। अब हम फ्राई करेंगे ब्रेड क्रम्स वाला। तो ये देखिए स्प्रिंग रोल को इस तरह से डिप किया और अब ये देखिए आप दो हाथ यहाँ यूज़ कीजिएगा, जिस हाथ से आपने इसको डिप किया ना उसको यूज़ मत कीजिए, साफ हाथ से आप ब्रेड क्रम्स रैप करेंगे तो फिर आपके ब्रेड क्रम्स वेस्ट नहीं जाएंगे। तो इस तरह से आप सारे स्प्रिंग रोल जो हैं वो बनाकर रख लीजिए और इकट्ठे फिर फ्राई कर लीजिएगा। ये देखिए इससे फिर फटाफट से फ्राई हो जाते हैं। हमारा तेल भी ज़्यादा नहीं लगता है। देखिए आधे ही ये डिप हुए हैं, ज़्यादा तेल लेने की ज़रूरत नहीं है। और मिनटों में आप खूब सारे स्प्रिंग रोल तैयार कर सकते हैं, बहुत ही टेस्टी बनते हैं। दोस्तों रेसिपी को आप ज़रूर से ट्राई कीजिए। प्लीज़ लाइक बटन को ज़रूर दबाइए, ये मेरी आपसे रिक्वेस्ट है। तो प्लीज़ लाइक बटन को ज़रूर दबाइए, वीडियो को शेयर कीजिए। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए। तो ये देखिए ये वाले जो स्प्रिंग रोल हैं ये हैं कॉर्नफ्लेक्स वाले। तो इसमें देखिए कलर में थोड़ा सा फ़र्क है और ये थोड़े से क्रिस्पी ज़्यादा होते हैं। तो आप चाहें कॉर्नफ्लेक्स से बनाइए, ऐसे बनाइए या ब्रेड क्रम्स से बनाइए, लेकिन रेसिपी को ट्राई ज़रूर कीजिए। वीडियो को देखने के बाद ऐसे नहीं छोड़ना है, इसको ट्राई करना है और फीडबैक देनी है कमेंट बॉक्स में कि आपकी रेसिपी कैसी बनी, आपके स्प्रिंग रोल कैसे बने। ये देखिए कितने क्रिस्पी हैं। तो इसे आप ट्राई कीजिए। मैं जल्दी ही मिलूंगी एक और नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।